तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक अपने पास लेंस है जिसकी focal length यहाँ पे दी हुई है, focal length is already mention F है and the aperture diameter D है, ठीक ना, और form a image of intensity I, मतलब आई इमेज की इंटेंसिटी बनाता है जब उसका aperture का diameter D है। This is part first of the question. Second part में क्या हुआ, diameter आधा लेंस को सेंट्रल रीजन से ब्लैक पेपर से हमने कवर कर दिया, तो focal length, focal length and intensity of the image now, तो focal length और इंटेंसिटी ऑफ इमेज कितना होगा अब हमें ये निकालना है। देखो अगर इस क्वेश्चन को आपको करना है तो सबसे पहले आपको ये बात समझनी होगी कि अगर कोई लेंस है, जिस अगर मैं कोई किसी लेंस को कंसीडर करता हूँ जो एक इमेज बनाता है और उस इमेज के फॉर्मेशन से इंटेंसिटी पे क्या फ़र्क पड़ता है। Let us consider a lens, ये वाली लेंस ऐसे वाला कंसीडर कर लो, और अगर इसको तुम लेंस तुम ऐसे इधर से aperture two D view three D view देखना चाहते हैं तो ऐसे कंसीडर कर लो। ये वाली जो लेंस है यहाँ से, ठीक है ना, यहाँ से रे जा रही है ये वाली, ठीक ना, तो रे अगर जा रही है तो ये जो सामने वाला डाइम एरिया है, ठीक है, ये aperture है, ठीक है, तो aperture basically this is aperture, this is diameter D है। अब diameter D है तो one upon focal length is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. अगर आप ब्लैक पेपर से ढकोगे तो ये वाली जो क्वांटिटी है ब्लैक पेपर ढकने से वो कांस्टेंट रहेगी, ठीक है ना। ब्लैक पेपर से अगर कवर कर दोगे तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अब लेंस चेंज नहीं होगा ये, तो focal length जो है वो कांस्टेंट होगा, focal length black paper से चेंज नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ focal length अगर f था, पहले focal length lens का f था तो अभी भी f होगा, मतलब ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन सही नहीं है, या तो ये सही है या तो ये सही है, ठीक ना। तो अब अगर आप देखोगे यहाँ पे दूसरी बात, ठीक ना, अब इंटेंसिटी इमेज जो बन रहा है, अगर आपने ब्लैक पेपर से ढक दिया है, यहाँ से आपने इसको कवर कर दिया ऐसे, तो कवर करने से होगा क्या कि जो इंटेंसिटी है इमेज की वो वो घट जाएगी बच्चों। यहाँ से जो इंटेंसिटी, इसको मैंने ऐसे कवर पूरी तरह से अगर हमने यहाँ से क्लोज कर दिया, ठीक है ना, क्लोज कर दिया तो जो इमेज है उसकी ब्राइटनेस कम हो जाएगी, ठीक है ना, ब्राइटनेस कम हो जाएगी। तो अगर वो ब्राइटनेस कम हो जाएगी तो वही तो हमें कैलकुलेट करना है। तो हमें याद रखो कि इमेज की जो इंटेंसिटी है, इमेज इमेज के लिए जो इंटेंसिटी है, जितनी ज़्यादा लाइट जाएगी, ठीक है ना, उतनी ज़्यादा अपना इमेज की ब्राइटनेस होगी, मतलब एरिया ऑफ aperture जितना अधिक होगा, aperture की एरिया जितनी अधिक होगी, ठीक है ना, उसे, और एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो R is equal to diameter D by two, तो area is proportional to pi D square upon four, ठीक है। मतलब यहाँ से तुम लिख सकते हो कि जो इंटेंसिटी है वो एरिया पाई डी स्क्वायर इसके प्रोपोर्शनल है। तो अगर मैं बाद में इंटेंसिटी आई टू लिखी और पहले मैं इंटेंसिटी आई लिखी तो बाद की एरिया ए टू और इनिशियल एरिया ए वन, बाद की एरिया जो है इनिशियल एरिया माइनस बचा हुआ एरिया और ये डिवाइडेड बाई इनिशियल एरिया, ठीक ना भाई। ढक दिए हो ना तो जिसमें से लाइट जा रही है वही तो काउंट होगा। तो इनिशियल एरिया यहाँ से देखोगे तो pi D square upon four और माइनस यहाँ से पाई, अब जो डायमीटर डी डैश का स्क्वायर हो गया, डिवाइड कर दूँ फोर से, और इनिशियल एरिया था pi D square upon four, तो यहाँ से जो नया डायमीटर जब आधा ढक दोगे, ऐसे था ना, तब इधर से क्लोज कर दोगे, ये वाला पार्ट क्लोज कर दिए तो ये डायमीटर कितना हो गया, डी बाई टू हो गया, D dash equal to D by two. तो यहाँ से pi D square upon four और यहाँ से माइनस पाई अपॉन फोर और यहाँ से D dash square, D dash square मतलब ये हुआ कि यहाँ से डी स्क्वायर अपॉन फोर यहाँ से आ गया, डिवाइड कर दूँ यहाँ से pi D square divided by four, तो यहाँ से आ जाएगा pi D square divided by four minus pi D square divided by यहाँ से सिक्सटीन और यहाँ से pi D square divided by four. तो इसको जब फर्दर सॉल्व करोगे तो यहाँ से फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से थ्री पाई डी स्क्वायर और यहाँ से डिवाइडेड बाई सिक्सटीन, यहाँ से पाई डी स्क्वायर और यहाँ से मल्टीप्लाई कर दो फोर से, तो pi D square pi D square करें और ये फोर टाइम्स कट गया, तो जो फाइनल इंटेंसिटी ढकने के बाद आ जाएगा वो थ्री बाई फोर इंटेंसिटी I. This is the final. इसका मतलब ये हुआ कि अपने पास जो सी ऑप्शन है वो सही है। Thank you.